विडियो है विप्रो लिमिटेट पे विप्रो लिमिटेट के शेर में फाइनली तेजी आ रही है कल के सेशन में स्टॉक 6.43% बढ़के 463 के लेवल पे क्लोज हुआ है कल एनसी के डेटा के हिसाब से स्टॉक में अराउं 2.3 करोड शेर का ट्रेड़ वॉल्यूम था यहां से बढ़ेगा क्या यह स्टॉक अपना ओल टाइम हाई का लेवल जो की है राउंड 700 रूपीज का वह आप दिखा सकता है और कौन सा ऐसा फेक्टर है जिसकी वज़े से मुझे ऐसा लगता है कि यह स्टॉक यहां से गिरावाट भी दिखा सकता है यह जानेंगे हम इस विडियो में आगे लेकिन वेल देखे पी वाइस टॉक ट्रेट कर रहा है और इस इंड़ेस्ट्री का पी है 31.3 का एंडस्री के हिसाब से स्टॉक अभी कम पी पे ट्रेट कर रहा है लेकिन पेट्र पूइजी ब lágat को स travail के लिए अच्छा मगल जाता है विप्रोς limited का 5 है पीजी रेशियो 2.8 7 है PG अब प्रैस्टो डूप फइलिए 3.4 का है विप्रो लेमिटट के फाइब को मिडियन ब Digक मिला है 3.2 पस के हिसाफ से भी अभी ओवर वैल्ड है लेकिन पी के हिसाब से स्टॉक अंडर वैल्यूड लग रहा है विप्रो लेमिटेट के स्टॉक पे अनिलिस्ट के अगर बात करें डिसेंबर 18 को स्टॉक के लिए सिटी के टार्गेट सायते स्टॉक के लिए यहां से डाउंसायड देखने को मिल सकता है क्योंकि इसेंटर के लिए इसेंबर 18 को ही विप्रो लिमिटेट के स्टॉक के लिए मोतिलाल ओस्वाल की तरफ से भी टार्गेट आये थे मोतिलाल ओस्वाल के एनलिस्ट ने 460 रूपीज के टार्गेट दिये थे विप्रो लिमिटेट के स्टॉक के लिए न्यूट्रल की रेटिंग दी थी एनलिस्ट करेंटली आईटी स्टॉक्स के लिए कौशिस अप्रोच रख रहे हैं क्योंकि एनलिस्ट को ऐसा लगता है कि आईटी स्टॉक्स में याने वाले दो क्वर्टर चेलेंजिंग रहेंगे लेकिन फिर भी आइटी स्टॉक्स बठ रहे हैं रिसेंटली ही एसेंचर लिमिटेड जो की वर्ड की लीडिंग आईटी कंपणी है उसके फिनेंशल रिजल्स आये हैं एसेंचर लिमिटेड के रिजल्स भी बहुत जाद आच्छी नहीं आये हैं जो की आईटी स्टॉक्स में आई इस तेजी को जिस्टिफाई करें लिमिटेड ने जो गाइडकर के लिए वह भी वीक हैं आईटी गाइडन्स के बाद भी आटी इस तेजी के बाद विमिटेड के लिए टेक्निकाल एनलिस्ट के व्यू भी आया हैं Technical Analyst के view केहसास से, Wipro Ltd के स्टोक में ह buck assistant, यहाँ पर टेजी देखने को मिल सकती है Analyst के हिसास से, Wipro Ltd के लिए support का लेवल 445 रुपी Państwo पर है अगर यह stock बढ़ता है, तो यह stock resistance बेस करेगा था था प्र 95 के लेवल पर आनन्ड राथी के analyst के हिसा के से stock bullish रह सकता है स्टॉक के लिए support 445 पे है, resistance का 500 का level है, expected traded range इस stock का 1 month के लिए रह सकता है, 430 से 530 रुपीज के बीच में ऐसा आनंद राटी के analyst का कहना है and trips to rate के analyst का ये कहना है कि stock slightly bullish लग रहा है, लेकिन daily chart पे stock overbought भी लग रहा है, stock के लिए resistance का level अनलिस यहां पे 480 रुपीज पे देखते हैं and support का level 447 रुपीज पे देखते हैं, इस level से नीचे अगर ये stock जाता है, तो stock 385 का level भी दिखा सकता है, ऐसे analyst का कहना है इसके इलावा Wipro Limited के stock पे अगर मेरे view के अगर बात करें, तो मेरे view के हिसाब से technical chart पे ये stock अभी resistance face कर सकता है 476 के level पे and stock के लिए current support मुझे नजर आ रहा है 450 के level पे, ये crucial level है जो मुझे लगते है Wipro Limited के stock के लिए, लेकिन यहां पर हमें stock में बहुत cautious होना होगा, because company ने results क date announced कर दिया है, Wipro Limited ने announcement किया है कि company अपने financial results declare करें कि third quarter के company के board of directors की meeting है 11 जनवरी और 12 जनवरी को company अपने December quarter के results announce करेंगी, इस results के साथ company में dividend भी आने वाला है, interim dividend आने वाला है for the financial year 2023-24, so अगर results में कुछ negative surprises रहते हैं, तो ये एक negative trigger की तरहा भी Wipro Limited के stock के लिए रह सकता ह और यहां से ये stock support का level भी test कर सकता है, so मैं यहां पर Wipro Limited के stock के लिए बहुत ज़्यादा bullish भी नहीं हूँ, और इस stock में कोई fresh position लेने का recommendation भी नहीं करूंगी, क्योंकि company के results आने वाले हैं, results तक हमें stock के लिए cautious रहना चाहिए, ऐसा मेरा view है, बट यह मेरा personal opinion है, आप कोई भ subscribe करिए, thank you